हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? तो आज से हम लोग शुरू करेंगे मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक बौद्ध धर्म। यहाँ से हर साल प्रश्न पूछे ही पूछे जाते हैं, चाहे वो PRELIMS में हो चाहे वो मेंस में हो। इस तरीके से अगर देखिए तो बौद्ध धर्म बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक हो जाता है इस प्राचीन भारतीय इतिहास का। लेकिन अगर बौद्ध धर्म की यहाँ बात की जाए तो सिर्फ और सिर्फ एग्जाम के दृष्टिकोण से इम्पोर्टेंट नहीं है, बल्कि किसी भी व्यक्ति के व्यक्तित्व को निखारने में काफ़ी इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है। और मैं उम्मीद करता हूं कि आने वाले आप दो से तीन क्लास के अंतर्गत आप बौद्ध धर्म से संबंधित बहुत सारी बातों को एक जगह आप इकट्ठा जान पाएंगे और साथ में अपनी एग्जाम की तैयारी को भी बहुत बेहतरीन तरीके से धार धार कर पाएंगे। तो चलिए आज हम लोग देखेंगे बेसिकली इनका जन्म, गृह त्याग, शिक्षा ग्रहण, ज्ञान प्राप्ति, प्रतीक घटना, इन चार पहलुओं को हम लोग बेहद ही विस्तार से देखने का प्रयास करेंगे। और आने वाले दिनों में देखिए सिर्फ और सिर्फ इतना ही नहीं होगा, बल्कि बौद्ध धर्म को एक बहुत ही बड़े डायमेंशन के अंतर्गत यहाँ पे कवर किया जाएगा, जो कि आप लोगों को मैं यकीन दिलाता हूँ कि एक साथ आप किसी भी बुक को खोल के देख लीजिए, आपको इतनी सारी जानकारियाँ नहीं मिल पाएगी। पूरा का पूरा देखिए, ठीक है, कंपाइल करके एक साथ इकट्ठे आप लोगों को, जैसा कि मैंने बताया कि दो से तीन क्लासों में कंप्लीट करा दिया जाएगा। तो पूरा का पूरा डायमेंशन है, आप देख लीजिए। उनका जन्म, गृह त्याग, शिक्षा ग्रहण, ज्ञान प्राप्ति, बुद्ध के जीवन से संबंधित बौद्ध धर्म के प्रतीक हो गया, उनके उपदेश, उनका सामाजिक दर्शन, बहुत सारी बौद्ध संगीतियाँ हुई है, बौद्ध संगीतियों में कौन-कौन से प्रमुख कार्य हुए, महायान और हीनयान में अंतर क्या है, त्रिपिटक, बौद्ध शिक्षा के प्रमुख केंद्र, चैत्य क्या है, स्तूप क्या है, विहार क्या है, इसके अलावा बुद्ध मूर्तिकला शैली कौन-कौन सी है, बुद्ध से संबंधित विभिन्न मुद्राएं जो UPSC के लिए आर्ट एंड कल्चर के दृष्टिकोण से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है। इसके अलावा बौद्ध धर्म का योगदान, पतन कैसे हुआ, और लास्ट में स्मरणीय तथ्य जो भी ऊपर छूट जाएगा यहाँ पे स्मरणीय तथ्य में हम लोग पूरा का पूरा कंप्लीट कर लेंगे। तो काफ़ी हम लोग शानदार तरीके से देखने वाले हैं, कहीं से कोई समस्या आप लोगों को नहीं होने वाली है और साथ में आप रटने की प्रक्रिया से भी आप बाहर निकल पाएंगे। तो चलिए हम लोग टॉपिक को शुरू करते हैं, बुद्ध धर्म। अब यहाँ पे देखिए, जैसे ही यहाँ पे बुद्ध जो बौद्ध धर्म बन गया, अब यहाँ पे हमारे लिए जानना बेहद ही आवश्यक हो जाता है कि इसका उदय क्यों हुआ। अगर देखा जाए उस समय के संदर्भ में तो देखिए लगभग 600 बीसी के आसपास गंगा घाटी में लगभग बहुत सारे छोटे बड़े विचारकों का उद्भव हुआ और इनमें बौद्ध अर्थात बुद्ध, जिनका शुरुआती नाम गौतम, ठीक है, काफ़ी प्रमुख विचारों में से एक थे। उन्होंने ही बौद्ध धर्म को स्थापित किया। तो ये जो गौतम, इनका जो नाम पड़ा, ध्यान रखिएगा, ठीक है, गोत्र है, ठीक है, गौतम गोत्र था, इसी गोत्र के नाम से यहाँ पे उनका नाम गौतम हो गया। और उस समय तत्कालीन परिस्थितियों के कारण एक बहुत बड़ी जनपद ने, अर्थात एक बहुत बड़े समूह ने इन विचारों को अपनाया तथा यह धर्म फलता फूलता रहा। सिर्फ भारत में ही नहीं बल्कि आसपास के क्षेत्रों में भी इस धर्म का व्यापक प्रसार होते गया होते गया। अब बौद्ध धर्म के उदय एवं फलने फूलने के लिए आर्थिक, सामाजिक, धार्मिक सभी कारण यहाँ पे जिम्मेदार थे। जैसा कि अगर हम लोग आर्थिक कारणों की बात करें तो तत्कालीन उस समय अगर देखा जाए तो नई कृषि मूलक अर्थव्यवस्था आ चुकी थी, व्यापार वाणिज्य का तेजी से विकास हो रहा था, लेकिन वैदिक धर्म इसके विकास में बहुत ही बुरी तरीके से बाधा पहुंचा रहा था। वैदिक धर्म में देखा जाए तो बलि प्रथा, ठीक है, बहुत सारे जो पशुओं की हत्या कर दी जाती थी, इसके वजह से कृषि एवं संबंधित कार्य हेतु पशुओं की संख्या में कमी होने लगी। इसके अलावा वैदिक धर्म सूदखोरी की निंदा करता था, जबकि इस समय एक प्रमुख जरूरत बन चुकी थी, खासकर वैश्य वगैरह सूदखोरी में पैसे भी, ठीक है, इंटरेस्ट में खूब लोग बांटते थे। ऐसे में बौद्ध धर्म के प्रति काफ़ी लोगों का धीरे धीरे रुझान बढ़ता चला गया। उसी तरीके से सामाजिक कारणों की अगर हम लोग बात करें तो उस समय के समाज में वर्ण व्यवस्था कर्म मूलक न रहकर धीरे धीरे जन्म मूलक हो गई। ऊपर के तीन वर्गों की अपेक्षा शूद्रों को बहुत कम तरह के अधिकार दिए गए थे। इससे शूद्र वर्ग में काफ़ी असंतोष था। वर्ण व्यवस्था में तीसरे दर्जे पर स्थान प्राप्त करने वाले वैश्य वर्ग भी संतुष्ट नहीं थे। बदलते अर्थव्यवस्था में उनकी आर्थिक स्थिति काफ़ी बेहतर हुई थी, लेकिन वर्ण व्यवस्था के तहत उन्हें भी कम अधिकार प्राप्त था। बौद्ध धर्म में उन्हें अपनी स्थिति बेहतर दिखाई दी। ऐसे में उनके द्वारा बौद्ध धर्म को फलने फूलने में पूरी तरीके से सहयोग दिया। उसी तरीके से धार्मिक कारण भी है यहाँ पे, क्योंकि ब्राह्मण धर्म में प्रारंभ में सादगी थी, लेकिन उत्तर वैदिक काल तक आते आते, जैसा कि ऋग्वेद में बहुत, ठीक है, ऋग्वैदिक काल में बेहद ही शानदार तरीके से चल रहा था, लेकिन उत्तर वैदिक काल तक आते आते इसमें कर्मकांड, तंत्र मंत्र, बलि आदि हावी हो गए। इससे धार्मिक जीवन जटिल हो होने लगा। फलतः उसका विरोध किया गया और बौद्ध धर्म को प्रोत्साहन मिलते गया मिलते गया। अब यहीं से इतने बड़े आयाम में एक बहुत ही प्रगतिशील चिंतन के रूप में जिस व्यक्ति के द्वारा यहाँ पे किया गया, जिन्होंने इस इतने बड़े धर्म को स्टेबलाइज किया, आज हम लोग उन्हीं के बारे में पूरा का पूरा, ठीक है, उनके जन्म से लेके पूरा का पूरा जो मृत्यु जिसे महापरिनिर्वाण बोला गया, इन सारे चीज़ों को हम लोग एक घटना के तौर पे बहुत सारे फैक्टों के माध्यम से बिल्कुल एक, ठीक है, सीक्वेंस में कहानी के रूप में देखने का प्रयास करेंगे। तो चलिए हम लोग बात करते हैं सबसे पहले गौतम बुद्ध का जन्म, गृह त्याग और शिक्षा ग्रहण के रूप में। तो जन्म इनका कहा जा रहा है कि कपिल वस्तु के निकट लुम्बिनी में पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में हुआ था। सांकेतिक चित्र मैंने बहुत सारा इसमें डाला है ताकि आप लोगों को देखने में सुंदर लगे। बुद्ध के जन्म पर कालदेव और कौंडिल्य ने, जो भी उस समय ब्राह्मण गए, उन्होंने भविष्यवाणी की थी कि यह बालक चक्रवर्ती सम्राट होगा या फिर महान सन्यासी बनेगा। चक्रवर्ती सम्राट तो नहीं हुआ, लेकिन एक बहुत महान सन्यासी जरूर हो गया। उनके पिता शुद्धोदन शाक्य गण के प्रधान थे। ध्यान रखिएगा, शाक्य गण के प्रधान थे। ऐसा माना जाता है कि वे अब शासक बनने वाले थे। तथा माया देवी अथवा महामाया कोलीय गणराज्य सब उन्हीं क्षेत्रों के आसपास का क्षेत्र था, कोलीय वंश गणराज्य की कन्या थी। इनके जन्म के सात दिनों के बाद ही इनकी माता का देहांत हो गया। अतः इनका लालन पालन इनकी मौसी प्रजापति गौतमी ने, ठीक है, किया हुआ था। इनका विवाह 16 वर्ष की अल्प आयु में शाक्य कुल की कन्या यशोधरा के साथ हुआ। उत्तरकालीन बौद्ध ग्रंथों में यशोधरा के अन्य नाम भी मिलता है, जैसे कि गोपा, बिंबा, भतकचना आदि मिलते हैं। ललित विस्तार में सिद्धार्थ बुद्ध की पत्नी का नाम गोपा बताया गया है। यहाँ पे मैंने उन्हीं सारे फैक्टर को लिया है जो बार-बार एग्जाम में पूछे गए हैं। इनके पुत्र का नाम राहुल था और शाक्य कुल में जन्म लेने के कारण उनको शाक्य मुनि भी कहा गया। कई सारे यहाँ पे नाम हैं इसके कुछ, ठीक है, यहाँ पे स्रोत मिलते हैं, जैसे कि मौर्य वंशीय शासक अशोक के रुम्मिनदेई अभिलेख से सूचना मिलती है। ये वही अशोक है, द ग्रेट अशोक, जो आगे चल के बौद्ध धर्म को एक बहुत बड़े रूप में प्रचार प्रसार करवाएगा, धम्म जैसे चीज़ों के माध्यम से, और इस धर्म को बेहतरीन बनाने का प्रयास करेगा। तो उसी के कुछ अभिलेख मिले हैं। इसमें मिला है कि शाक्य मुनि बुद्ध का जन्म लुम्बिनी में हुआ था। इस अभिलेख के अनुसार अशोक राज्याभिषेक के 20 वर्ष बाद यहाँ आया था और उसने उस स्थान की पूजा की थी जहाँ शाक्य मुनि बुद्ध का जन्म हुआ था।
साथ ही इस अभिलेख में लुम्बिनी के बुद्ध का जन्म स्थल होने के कारण इसे कर छूट प्रदान करने की घोषणा का भी उल्लेख है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कर छूट प्रदान करने की घोषणा का भी उल्लेख है, वहाँ के लोगों को अशोक के द्वारा दिया गया है। तो कुछ ऐसे ही हम लोग इकट्ठे एक जगह देख लेंगे ताकि कहीं से कोई समस्या ना आए। बुद्ध का एक अन्य नाम तथागत, माने ज़्यादा, ठीक है, याद यहाँ वहाँ मिलता है, बहुत कम मिलता है, जिसका अर्थ है सत्य है ज्ञान जिसका। ऐसा माना जाता है कि बुद्ध के जीवन में चार दृश्यों का अत्यधिक प्रभाव पड़ा। अब इसको लेके कितने सारे इतिहासकारों में, ठीक है, मतभेदता की स्थिति मौजूद है, लेकिन फिर भी यहाँ माना जाता है कि उन्होंने सबसे पहले वृद्ध व्यक्ति को देखा, ये भी दुखी था, बीमार व्यक्ति खुद दुखी रहेगा ही रहेगा, मृतक इसके परिजन दुख रहेंगे रहेंगे, ठीक है। ऐसे यहाँ पे बहुत सारे, ठीक है, ये घटनाओं को ये देखते गए देखते गए और लास्ट में ऐसा बोला जाता है इनकी, इनके द्वारा प्रसन्नचित्त सन्यासी को देखा गया। और जब ये प्रसन्न देखे, सन्यासी को बहुत खुशी मुद्रा में देखें, तो उनको लगा कि नहीं, हमें भी इसकी खुशी का राज जानना चाहिए। फिर उन्होंने जो सत्य की मार्ग के लिए जिस रास्ते की, ठीक है, खोज किया, जिस रास्ते को अपनाया, वो रास्ता यही था, सन्यासी था। इसीलिए उनके द्वारा सन्यासी के, ठीक है, वेशभूषा को धारण किया गया। सिद्धार्थ ने पत्नी और बच्चों को सोते हुए छोड़कर गृह त्याग कर दिया गया। गृह त्याग के समय सिद्धार्थ की आयु मात्र 29 वर्ष थी। उन्होंने अपने घोड़े, काफ़ी इंपॉर्टेंट, देखिए ऐसे ऐसे सवाल पूछ लिए जाते हैं, कंथक पर सवार होकर उनके जो सारथी थे चन्ना, इनके साथ सत्य की खोज के लिए अपना घर त्याग दिया। बौद्ध ग्रंथों में गृह त्याग को महाभिनिष्क्रमण की संज्ञा दी गई है। बहुत इंपॉर्टेंट है, महापरिनिर्वाण और महाभिनिष्क्रमण। तो जो अपना वो घर का परित्याग करते हैं उसको महाभिनिष्क्रमण बोला गया। फिर वो गृह त्याग के उपरांत सिद्धार्थ अनोमा नदी के तट पर अपने सिर को मुड़वाकर भिक्षुओं का कसाय वस्त्र जो होता है, कसाय वस्त्र, उसका उन्होंने धारण कर लिया। लेकिन वही था कि उनकी मंजिल तो कहीं और थी। भिक्षुओं के साथ जो भी उस समय खासकर ब्राह्मण धर्म को जो मानने वाले थे, लंबे समय तक टिक नहीं पाते हैं। अब आइए यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप शुरू होता है उनकी ज्ञान प्राप्ति का, कि उनको ज्ञान कैसे मिला। महाभिनिष्क्रमण के बाद ज्ञान की खोज में महात्मा बुद्ध सात वर्ष तक वे ज्ञान की खोज में इधर उधर भटकते रहे। वैशाली के समीप काफ़ी फेमस नाम ध्यान रखिएगा, अलार कलाम के आश्रम में पहुंचे तथा उनसे दीक्षा ली।
अलार कलाम सांख्य दर्शन के आचार्य थे, ठीक है। षट दर्शन आप लोगों ने नाम सुना होगा, षट दर्शन, छह जो दर्शन दिया गया है उसमें एक सांख्य दर्शन भी आता है। तो आगे चल के, ठीक है, सांख्य दर्शन को इनके द्वारा एक तरीके से रिनोवेट किया जाता है तथा अपनी साधना शक्ति के लिए ये विख्यात था। कलाम के आश्रम में उन्होंने तपस्या की, किंतु इससे वे संतुष्ट नहीं हुए। जहाँ से सिद्धार्थ राजगृह के समीप निवास करने वाले रुद्रक रामपुत्र नामक एक दूसरे धर्माचार्य के पास पहुंचे। अब समस्या यही थी सिद्धार्थ के साथ, अर्थात ठीक है, आगे चल के जो बुद्ध हुए, कि इनको जिस सत्य का ज्ञान होना चाहिए या शायद इनके पास जो भी प्रश्न थे उस समय, शायद उन प्रश्नों का, ठीक है, जो जवाब इनको जिस तरीके से मिलना चाहिए था वो कोई दे नहीं पा रहा था। एक सेटिस्फेक्शन होता है किसी भी स्टूडेंट के मन में। देखिए, जब भी कोई प्रश्न अगर खड़ा हो रहा है तो शायद उसका जवाब नहीं मिलता है तो एक बेचैनी सी छा जाता है। हो सकता है कि कोई दूसरा सेटिस्फाइड करने की कोशिश की, लेकिन जब तक आप खुद आपके अंदर यह सेटिस्फेक्शन नहीं आए, शायद आप वहाँ पे, ठीक है, अटके रहते हैं। ऐसा सबके साथ होता है। तो कुछ यही सारी जो घटनाएं बुद्ध के साथ भी थी। इसके पश्चात सिद्धार्थ उरुवेला, अर्थात उस समय का जो नाम था उरुवेला, ठीक है, बोध गया पहुंचे। बोध गया में छः वर्ष की अथक परिश्रम एवं घोर तपस्या के पश्चात 35 वर्ष की आयु में, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, 35 वर्ष आयु में महात्मा बुद्ध को वैशाख पूर्णिमा की रात को एक पीपल के नीचे ज्ञान प्राप्त हुआ और यहीं से वे गौतम बुद्ध कहलाए। तो वैशाख पूर्णिमा जो कि मनाया जाता है, धूमधाम से बौद्ध धर्म में मनाया जाता है, जिस दिन बुद्ध को ज्ञान प्राप्त हुआ। तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा, भूमि स्पर्श मुद्रा के रूप में जब उनको ज्ञान प्राप्त हुआ तो वे इसी मुद्रा में ऐसा माना जाता है कि वे आए। यहाँ पे एक घटना घटित होती है, मार, काफ़ी इंपॉर्टेंट घटना है, ध्यान से सुनते रहिएगा। कहा जाता है कि मार, ठीक है, मैं जिसका चर्चा कर रहा हूँ कि मार, जब गौतम अपने महानिष्क्रमण काल में नगर द्वार पर पहुंचे, अर्थात जब अपने जो रथ जो था, ठीक है, जो रथ चिन्ह चला रहा था, नगर द्वार पर पहुंचे, जंगल की तरफ वे जाने की तरफ पहुंचे, तो मार ने, ठीक है, उनके समक्ष प्रकट हो गया, प्रकट होके सामने आ गया और उसने बोला कि भाई ये बेकार की चीज़ें हैं, आप राजमहल को छोड़ के इतना अच्छा भोग विलास वाला लाइफ है, आप छोड़ के क्यों जाना चाह रहे हैं। उसने उनको रोक के पूरी तरीके से बात बताई कि भाई आप जाइए मत, सात दिनों के अंदर ही आपको चक्रवर्ती सम्राट सम्राट बना दिया जाएगा। तो प्रलोभन देना हो गया उसके द्वारा। सिद्धार्थ उसके प्रलोभन में नहीं आए और अपने लक्ष्य की अग्रसर की ओर होते चले गए। इस तरीके से अगर देखा जाए तो जो मार है, ठीक है, मार की दस सेनाएं होती है, जैसे कि राग, ध्यान से सुनते चलिएगा, असंतोष या भूख प्यास, तृष्णा, आलस्य, भय, शंका, झूठ, मूर्खता, झूठी शान और शौकत, दम। अब आप समझ गए होंगे कि मार क्या है। ये हर एक व्यक्ति के साथ होता है और उसके साथ रहता है। जब भी कोई कठोर डिसीजन लेना होता है तो शायद ये सारी चीज़ें एकाएक इंसान के अंदर आने जा आ, आने लगता है आने लगता है और आदमी द्वंद्व की स्थिति में पड़ जाता है और फिर अपने आप व्यक्ति अपने आप से लड़ने लगता है। तो वही है मार, जो कि उस समय सिद्धार्थ भी अपने आप से लड़ रहे थे, लेकिन फिर भी वे माने नहीं, ठीक है, और माने नहीं तो पूरी तरीके से वे बहुत सारी विपत्तियों को झेलते हुए जब गौतम खुद ज्ञान प्राप्ति के लिए कहा जा रहा है कि गया में, वहीं जो बोध गया है वहाँ वृक्ष के नीचे स्थान लगाया, तो उस समय पुनः मार देवता ने बाधा पहुंचाई। उन्होंने प्रलोभन दिया, फिर से भूकंप, चक्रवात आदि से उन पर आक्रमण भी किया, परंतु गौतम वृक्ष के नीचे पद्मासन पर बैठे रहे और ज्ञान की प्राप्ति की। तब मार ने गौतम से उनके सद्भाव और इस ज्ञान के प्रति, दूसरे के प्रति कल्याण करने के साक्ष्य मांगा कि भाई कैसे मैं मान लूं कि आपको वास्तविक ज्ञान सही में प्राप्त हो गया है। तब बुद्ध ने अपने हाथ की एक अंगुली से भूमि को स्पर्श किया और भूमि स्वतः तीव्र स्वर में भी मैं बोल उठी कि मैं इस ज्ञान और परोपकारी की साक्षी हूँ। अतः इसी मुद्रा में बुद्ध की मूर्ति भी बनने लगी, जिससे कि भूमि स्पर्श मुद्रा कहा गया। तो ये था पूरा पूरा भूमि भूमि स्पर्श मुद्रा। आगे चल के मैं पुनः इसके बारे में आप लोगों को बताऊंगा। महाबोधि मंदिर स्थित वर्तमान बोधि वृक्ष वही नहीं है जहाँ पे बुद्ध को पहली बार ज्ञान प्राप्त हुआ है, बल्कि कहा जा रहा है कि वेनसांग के अनुसार उस मूल वृक्ष को सातवीं शताब्दी में सम्राट शशांक ने नष्ट करा दिया था। वेनसांग हम लोग देखेंगे आगे चल के, हर्षवर्धन के समय आएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट, ठीक है, फेमस पर्सनालिटी के रूप में भी मौजूद है। इसके बाद इस स्थान पर दो और वृक्ष रोपित हुए और नष्ट कर दिए गए। अब आप लोग लग रहा हो कि ये सब बातें मैं क्यों बता रहा हूँ। बीपीएससी का एग्जाम अगर आप लोगों ने दिया होगा तो शायद उसके अगर विगत कुछ प्रश्नों को देखें तो इस तरह के क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। वर्तमान वृक्ष जिसे हम देख रहे हैं वह चौथी पीढ़ी का वृक्ष है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यही बीपीएससी में पूछा हुआ था, जिसे अलेक्जेंडर कनिंघम ने लगवाया था। यह वृक्ष पूरी तरीके से संरक्षित है और केवल इससे गिरी हुई पत्तियों को ही छूने एवं उठाने का अधिकार है।
गौतम बुद्ध को सर्वप्रथम ज्ञान प्राप्ति पवित्र बौद्ध स्थल बोध गया में हुआ और वो जो ठीक है स्थल है बिल्कुल निरंजना नदी पर स्थित है, ध्यान रखिएगा। आधुनिक नदी को ही निरंजना नदी को पुनपुन नदी के नाम से जाना जाता था, ठीक है, अभी जाना जाता है, अभी मौजूद है। यह नदी दो छोटी धाराओं निरंजना एवं मोहना के मिलने के बाद बनती है। पुनपुन नदी की अगर हम लोग बात करें तो कुछ इसके भी बारे में जान लीजिए, बीपीएससी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है। पुनपुन बिहार राज्य में बहने वाली गंगा की एक सहायक नदी है। मध्य बिहार की पहाड़ियों से निकलने वाले यह नदी पटना की पूर्वी सीमा को बनाती है। तो पटना का जो क्षेत्र है उसकी पूर्वी सीमा। पुनपुन नदी झारखंड के छोटा नागपुर के पठार से निकलती है, यह पलामू जिले से निकलती है और यह पटना के नज़दीक काफ़ी इंपॉर्टेंट फतुहा में गंगा पे आके मिल जाती है, विलीन हो जाती है। अब यही था कि अब बुद्ध को तो ज्ञान की प्राप्ति हो गई, जो जितने भी उनके मन में सवाल थे उनका उनको जवाब मिल गया। अपने स्तर से जितना भी उन्होंने ज्ञान प्राप्त किया, अब उस ज्ञान को एक्सपेंड करना सबसे ज़रूरी था। इसीलिए ज्ञान प्राप्ति के पश्चात गौतम बुद्ध ने अपने मत का, अपने विचार का प्रारंभ करना शुरू कर दिया। उरुग्वेला में वे सबसे पहले ऋषिपत्तनम मृगदाव, बहुत इंपॉर्टेंट, ऋषिपत्तन उस समय सारनाथ बोला गया, मृगदाव को आगे चल के वाराणसी बोला गया। यहाँ उन्होंने पहली बार पांच ब्राह्मण सन्यासियों को प्रथम उपदेश पाली भाषा में दिया। बहुत इंपॉर्टेंट, पाली भाषा में दिया। ये पांच ब्राह्मण सन्यासियों का नाम कितने बार मैचिंग करने के लिए पूछ लिया जाता है। कौडिय, भादिया, बसपा, महानाम, अश्वजीत। ध्यान रखिएगा, ये है पांच जो सन्यासी थे, इनको बुद्ध के द्वारा पहली बार उपदेश दिया गया अपने शिक्षा के उपरांत। इस प्रथम उपदेश को धर्म चक्र परिवर्तन कहा जाता है और यहीं से सर्वप्रथम बौद्ध संघ में प्रवेश प्रारंभ शुरू हुआ, क्योंकि अब संघ की यहाँ पे अवधारणा आ गई कि अब बुद्ध अकेले अगर चाहते तो कितना, ठीक है, कितने लोगों को अपने ज्ञान का पूरी तरीके से प्रचार प्रसार अकेले कर पाते। तो यहाँ पे ज़रूरी था संघ, एक बहुत बड़े यूनाइट के तौर पे, एक बहुत बड़ी संस्था के रूप में आप समझ सकते हैं, जिससे कि बहुत सारे लोग आए, एक ठीक है बिल्कुल चैन सिस्टम उसको बनाया जाए, ताकि अगर एक बुद्ध की शिक्षाओं को ग्रहण कर रहा है तो वे दूसरों को दे, तीसरों के दे, इस तरीके से बिल्कुल ठीक है यूरेनियम टाइप का, यूरेनियम का पूरी तरीके से एक्सप्लोजन करवाना था। तो जो ये यूरेनियम का जो पार्ट है पूरी तरीके से बुद्ध की शिक्षाएं हैं। महात्मा बुद्ध ने तपस एवं कलिका नामक दो शूद्रों को बौद्ध धर्म का सर्वप्रथम अनुयायी भी बनवाया, ठीक है, क्योंकि हम लोगों ने ऑलरेडी देख चुका है कि जो वैश्य और शूद्र थे काफ़ी हद तक उनके द्वारा बौद्ध धर्म को प्रोत्साहन दिया गया। राजगृह में उन्होंने द्वितीय, तृतीय तथा चतुर्थ वर्षकाल व्यतीत किया। अब पूरी तरीके से ज्ञान की प्राप्ति बिहार में हो रही है, बिहार के क्षेत्रों को घूम रहे हैं और उस समय ये बिल्कुल मगध, ध्यान रखिएगा मगध साम्राज्य आगे हम लोग कंप्लीट भी करेंगे मगध साम्राज्य। उस समय का शासक हुआ करता था उस समय बिंबिसार, इसका बेटा अजातशत्रु, उसके तत्पश्चात उदयन, तीन नाम बहुत इंपॉर्टेंट है। मगध के राजा बिंबिसार ने उनके निवास के लिए वेलुवन नामक महाविहार बन, बन, बनवाया। महावि ठीक है, बिहार है यहाँ पे जहाँ बौद्ध भिक्षु लोग रहते थे और मगध को प्रचार केंद्र उस समय बनाया गया। तो ये बाहर का एक सांकेतिक चित्र के रूप में आज भी ऐसे ही, ठीक है, वहाँ का जो महाविहार इसी तरीके से मौजूद है। राजगृह से चलकर बुद्ध लिच्छवियों की राजधानी वैशाली पहुँचे पहुँचे जहाँ उन्होंने पांचवा वर्षा काल व्यतीत किया। अब जो भी वर्षा काल है इससे भी एग्जाम में प्रश्न पूछ लिए जाते हैं। लिच्छवियों ने उनके निवास के लिए महावन में प्रसिद्ध कुटाग्रशाला का निर्माण कराया। वर्तमान में यही है कुटाग्रशाला। जहाँ जा रहे हैं ना अतिथि की तरह उनको माना जा रहा है, उनकी बातों को धैर्यपूर्वक सुना जा रहा है। वैशाली की प्रसिद्ध नगर वधु आम्रपाली काफ़ी फेमस, ठीक है, नाम है। यहाँ पे एक नर्तकी के रूप में ये मौजूद होती है। इसकी सुंदरता तो ठीक है क्या कहना। उनकी शिष्य बनी तथा भिक्षु संघ के निवास के लिए उन्होंने आम्र वाटिका प्रदान कर दी। तो आम्रपाली ने आम्र वाटिका भिक्षुओं को निवास स्थान के लिए। तो यही एक सांकेतिक चित्र के रूप से आप समझ सकते हैं आम्रपाली की जो रचना है कुछ इसी तरीके से की गई है इतिहासकारों के द्वारा, बहुत ही सुंदर व्यक्तित्व के रूप में आप देख सकते हैं। आगे चल के यही आम्रपाली पूरी तरीके से, ठीक है, बौद्ध धर्म का अनुयायी बन गई। और अजात शत्रु को लेके एक कंट्रोवर्सी है यहाँ पे कि अजात शत्रु का जो प्रेम प्रसंग था इसी आम्रपाली के साथ भी चल रहा था। खैर जो भी है ये हमारे एग्जाम के दृष्टिकोण से उतना इम्पोर्टेंट नहीं है। बुद्ध की वैशाली यात्रा के विषय में महावस्तु से जानकारी होती है। महावस्तु से जानकारी होती है, जो भी यात्राएं कर रहे हैं सिस्टमेटिक ढंग से मैं आप लोगों के सामने प्रेजेंट कर रहा हूँ। महात्मा बुद्ध वत्सराज उदयन के शासनकाल में कौशाम्बी आए थे। वहाँ उन्होंने नौवां विश्राम किया। ध्यान रखिएगा नौवां। बौद्ध धर्म का सर्वाधिक प्रचार कौशल अर्थात उस समय, ठीक है, श्रावस्ती राज्य में हुआ, जहां उन्होंने इक्कीस वास किए। अब ऑलरेडी मैंने आप लोगों को महाजनपद के रूप में सब कौशल, ठीक है, इन सारे क्षेत्रों को मैंने आप लोगों को बता दिया है। अंगुलीमाल की जो घटना होती है यहीं पे होती है, श्रावस्ती में ही होती है। अंगुलीमाल बौद्धकालीन एक दुर्दांत डाकू था जो राजा प्रसेनजीत के राज्य श्रावस्ती में निरापद जंगलों में राहगीरों को मार देता था और उनकी उंगलियों को माला पहनकर पहनता था, इसलिए उनका नाम, उसका जो नाम था अंगुलीमाल पड़ गया। एक डाकू जो बाद में संत बन गया। यही थी बुद्ध की, ठीक है, विचारधारा कह लीजिए, बुद्ध की महिमा कह लीजिए, जिसके प्रभाव में आके अंगुलीमाल पूरी तरीके से एक शांत बौद्ध, ठीक है, भिक्षुक बन गया। फिर कहा जा रहा है कि घोषिता राम विहार बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यह एक उपवन है जिसको एक सेठ जिसका नाम घोषित था उसने बुद्ध के निवास के लिए बनवाया था और इसके जो अवशेष कौशाम्बी से मिलते हैं। उदयन काफ़ी इंपॉर्टेंट नाम है। पिंडोला भारद्वाज के प्रभाव से बौद्ध बनने के बाद घोषिता राम विहार भिक्षु संघ को पूरी तरीके से दान दे दिया। अब संघ को ही यहाँ पे दान दे दिया। नेक्स्ट, यही है घोषिता राम विहार, ठीक है। घोषिता राम का निर्माण करने वाले शासक वत्सराज उदयन था। इस बिहार के उत्खनन से यह जानकारी मिलती है कि अग्निकुंड के द्वारा यह बिहार नष्ट हुआ होगा, ऐसे आज के समय में इसकी प्रामाणिकता है। बुद्ध के सबसे अधिक शिष्य कौशल राज्य में हुए थे। यहाँ की राजधानी श्रावस्ती में ही उन्होंने सर्वाधिक उपदेश दिए थे। कौशल राज्य के अनाथ पिंडक नामक धनी व्यापारी ने उनकी शिष्यता ग्रहण की तथा संघ के लिए जेतवन विहार प्रदान किया। बहुत इंपॉर्टेंट, ध्यान रखिएगा, जेतवन विहार। इसका कुछ प्रमाण भी हमें मिलता है। भरहुत से प्राप्त एक शिल्प के ऊपर इस दान का उल्लेख है। इसमें जेतवन अनाथ पिंडी को देती कोटि संत नेतकेत का लेख यहाँ पे उत्कीर्ण है। तो देखिए फ्रेंड्स, लेक्चर पसंद आ रहा है तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। टेलीग्राम ग्रुप भी जरूर आप ज्वाइन कीजिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जेतवन, ठीक है, यही है बुद्ध विहार। कौशल नरेश प्रजेन प्रसेनजित ने भी अपने परिवार के साथ बुद्ध की शिष्यता ग्रहण की तथा संघ के लिए पुब्बा राम, ध्यान रखिएगा काफी इंपॉर्टेंट है, यह एक बिहार है, बिहार सॉरी, ठीक है, बिहार, इसी बिहार से बिहार राज्य के नाम पड़ा। तो पुब्बाराम बिहार को विशाखा, ध्यान रखिएगा एक ये फीमेल है, एक धनी कुबेर श्रेष्ठी धनंजय की बेटी विशाखा के द्वारा इसे बनवाया गया। तो श्रेष्ठी है, उस समय जो व्यापारी लोग होते थे उनको श्रेष्ठी बोला जाता था। ज्ञान प्राप्ति के आठवें वर्ष गौतम बुद्ध ने वैशाली में अपने प्रिय शिष्य आनंद के कहने पर महिलाओं को संघ में प्रवेश की अनुमति दे दी। शुरू में ऐसा माना जाता है कि जो बौद्ध की जो इच्छा थी कि महिलाओं को संघ में प्रवेश की अनुमति नहीं देना है, लेकिन इनका जो शिष्य आनंद था सामाजिक असमानता को ठहराते हुए उसने बुद्ध को मना लिया। और बुद्ध ने ऐसा माना जाता है कि उस समय वे, वे बोले भी कि अगर मैं महिलाओं को संघ में अगर प्रवेश की अनुमति दे देता हूँ तो संघ लंबे समय तक नहीं चल पाएगा। और हुआ भी, आगे हम लोग इसे देखेंगे। बौद्ध संघ में सर्वप्रथम शामिल होने वाली स्त्री महाप्रजापति गौतमी, जो उनकी खुद मौसी थी तथा विमाता थी।
बौद्ध धर्म के अनुयायी दो वर्ग में बटे हुए थे, जैसे कि भिक्षु भिक्षुणी, उपासक और उपासिकाएं। तो भिक्षु भिक्षुणियों के बारे में हम लोग देख लेते हैं, ठीक है, पूरी तरीके से इनको अपना गृह त्याग करना होता था। और उपासक उपासिकाएं जो आम लोग जो होते थे ये, ठीक है, अनुयायी के रूप में यहाँ पे मौजूद रहते थे। तो बुद्ध ने अनेक बौद्ध संघ की स्थापना की, इन्हें बिहार कहा जाता था। संघ में सभी जाति के लोगों को प्रवेश करने की अनुमति थी। ये अत्यंत सादा जीवन जीते थे, भिक्षा मांग कर अपनी आवश्यकताओं को पूरा करते थे, इसीलिए भिक्षु व भिक्षुणी कहलाते थे। और जो घर पे रहते थे उपासक उपासिकाएं कहलाते थे। नेक्स्ट, देवदत्त बुद्ध का चचेरा भाई था। देख सकते हैं आप, सिद्धार्थ और देवदत्त की काफ़ी आप लोगों ने कहानियाँ पढ़ी भी होगी। यह पहले उनका अनुगत बना, अनुयायी बना और फिर आगे चल के उनका विरोधी बन गया। ऐसा माना जाता है कि वह बौद्ध संघ से बुद्ध को हटाकर स्वयं संघ का प्रधान बनना चाहता था, किंतु इसमें उसे सफलता नहीं मिली। वर्षा ऋतु के समय चार महीने बौद्ध भिक्षु बौद्ध महाविहारों में निवास करते थे। इस समय धर्म प्रचार का कार्य बिल्कुल स्थगित रहता था। वर्षा ऋतु की जब समाप्ति हो जाती थी, क्योंकि देखिए, ठीक है, ये जो भौगोलिक लोकेशन के दृष्टिकोण से देखिए तो पूरा जो गंगेटिक जो प्लेन है, मानसून तो यहाँ पे होती ही होती है, ठीक है, कसके होती है, साथ में गंगा नदी है, उस समय ब्रिज वगैरह तो था नहीं कि उसको पार किया जा सके, तो ये सारी समस्याएं थी। वर्षा ऋतु की समाप्ति पर जब पुनः धर्म कार्य प्रारंभ होता था तो बौद्ध भिक्षु बहुत ही इंपॉर्टेंट पर्व नामक समारोह का आयोजन करते थे, जिसमें पीछे किए गए कार्यों पर विचार करते हुए आगे की कार्य योजना बनाई जाती थी। अर्थात जो भी वर्षा ऋतु में जो भी लोग रहे, क्या कार्य किए, ठीक है, इसके लिए पूरी तरीके से एक कार्य योजना बनाई जाती थी और जो बीते हुए कल था वर्षा ऋतु के समय, उसका यहाँ पे अपनी अपनी बातों को बतलाया जाता था। इसके अतिरिक्त भिक्षु इस समारोह में अपने द्वारा किए गए अपराध को स्वीकार भी करते थे कि हमने कोई भी अपराध किया है, ठीक है, तो निफिक्र निर्भीक होकर वे अपने अपराध को एक्सेप्ट करते थे। बुद्ध ने अपने जीवन की अंतिम वर्षा ऋतु वैशाली में बिताई और अपने मत का प्रचार करते हुए वे मल्लों की राजधानी पावा पहुंच गए और एक्सपेंड कर रहे हैं और एक्सपेंड कर रहे हैं, जहां वे चंदू नामक लुहार की आम्रवाटिका में ठहरे। महापरिनिर्वाण सूक्त से उनके जीवन में जो भी विभिन्न आयाम एवं काल का निर्धारण किया गया है, यहीं पे एक स्रोत के रूप में यहाँ पे मौजूद है, जिसके अनुसार बुद्ध ने अपने जीवन के अंतिम वर्षा ऋतु बिताई थी। फिर वैसा बोला जाता है कि उसने बुद्ध को सुकर्मदेव खाने को दिया, दिया तो बहुत कुछ उसने खाने को, ठीक है, लेकिन बाकी चीज़ों को अपने अनुयायियों में बांट दिए और जो पचने वाला नहीं था सुकर्मदेव, ऐसा माना जाता है कि उन्होंने उनको खा लिया, थोड़ा खाया और इसका बहुत सारा भाग ज़मीन में, ठीक है, अर्थात उसमें, ठीक है, मिट्टी से ढकवा दिया। लेकिन आगे चल के इन्हों रक्तस्राव हो गया। फिर वे पावा से कुशीनगर चले गए। यहीं पर सुब्रत को उन्होंने अपना अंतिम उपदेश दिया।
बुद्ध अपने जीवन के अंतिम पड़ाव में काफ़ी इंपोर्टेंट हिरण्यवती नदी के तट पर स्थित कुशीनारा, जो कि मल्ल गणराज्य की राजधानी थी, ऑलरेडी मैंने आप लोगों को महाजनपद में पढ़ा दिया है। कसिया गांव में चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में 80 वर्ष की अवस्था में वैशाखी पूर्णिमा के दिन शरीर का त्याग कर दिया। अब देखिए, यही है वैशाखी पूर्णिमा, जिस दिन उनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी उसी समय इन्होंने अपने शरीर का त्याग दिया। तो इस प्रकार आप देखिए, बिल्कुल ही जो सिद्धार्थ थे, जो आगे चल के जो बुद्ध हुए, बिल्कुल एक असाधारण व्यक्ति थे, असाधारण व्यक्तित्व थे। और जब इस तरह का, ठीक है, असाधारण व्यक्तित्व का जब, ठीक है, शरीर त्याग होता है तो नॉर्मल चीज़ों से हम लोग नहीं बुलाते हैं, ठीक है। इसके लिए बौद्ध धर्म में एक बहुत अच्छा शब्द का प्रयोग किया गया है जिसको बोला गया महापरिनिर्वाण। अर्थात बुद्ध की मृत्यु नहीं बल्कि आप सिंपल भाषा में कह सकते हैं, जैसे कि हिंदू धर्म में बोला जाता है मोक्ष की प्राप्ति, ऐसा माना जाता है कि बौद्ध ग्रंथ में, ठीक है, महानिर्वाण कहा गया। महापरिनिर्वाण के बाद बुद्ध के अवशेषों को आठ भागों में विभाजित किया गया। ऐसा तो माना जाता है कि जब इनको महापरिनिर्वाण की प्राप्ति हुई तो जो भी आसपास की जहाँ जहाँ आए गए वहाँ के शासक इनके अवशेष को लेने के लिए आपस में झगड़ा करने लगे। लेकिन फिर एक कंक्लूजन निकला कि आपस में झगड़ा करेंगे तो समस्या होगी ही होगी, इससे अच्छा है कि इनके अवशेषों को जो भी लोग हैं यहाँ पे इनको मानने वाले हैं अलग-अलग क्षेत्रों में उनको बांट दिया जाए। तो कुछ आठ अवशेषों का आप देख सकते हैं। मगध नरेश अजातशत्रु, वैशाली के लिच्छवी, ध्यान रखिएगा अजातशत्रु ये बुद्ध के समकालीन था। पावा के मल्ल, कपिल वस्तु के शाक्य, रामगाम के कोलिय, अलकप के बुली, पिपलिवेन के मौर्य, वेठद्वीप के ब्राह्मण। ऐसा, ठीक है, फ्लोइंग मैचिंग में क्वेश्चन पूछ देता है। इस तरीके से यहाँ पे दे दिया। आगे चल के अशोक के द्वारा पुनः उनके अवशेषों को निकलवा के, जैसे कि दांत हो गया, दांत के साथ साथ बाल हो गया, ठीक है, नाखून हो गया, इस तरह का अवशेष है, हाँ, ताकि उस अवशेष को लंबे समय तक रखा जा सके। बाद में अशोक आगे चल के उन अवशेषों को निकलवा के चौरासी हजार स्तूपों में बांट दिया। विश्व के कोने-कोने तक ऐसा माना जाता है कि उन स्तूपों के माध्यम से, ठीक है, पहुंचाया गया। तो आप जब आप पढ़ेंगे चैत्य स्तूप जब पढ़ेंगे तो और बेहतरीन तरीके से आप जान पाएंगे कि क्या होता है, अवशेष को कहाँ पे रखा जाता है, बेहद ही एक पवित्र, ठीक है, वस्तु के रूप में रखा जाता है। महापरिनिर्वाण मंदिर उत्तर प्रदेश के कुशीनगर जिले में स्थित है। मंदिर की स्थापना भगवान बुद्ध की मूर्ति अठारह सौ छिहत्तर में उत्खनन के द्वारा प्राप्त की गई थी। इस मंदिर में भगवान बुद्ध की 6.10 मीटर लंबी ऊंची मूर्ति लेटी हुई मुद्रा में रखी है। नीचे मैंने आपको दिखाऊंगा। यह मूर्ति उस काल को दर्शाती है जब 80 वर्ष की आयु में भगवान बुद्ध ने अपने पार्थिव शरीर को छोड़ दिया और मृत्यु के बंधन से मुक्त हो गए, अर्थात निर्वाण की प्राप्ति हो गई। महापरिवार निर्माण मंदिर विश्व में बौद्ध धर्म के सबसे पवित्र मंदिरों में से एक माना जाता है। अब यही विडम्बना है, आगे इनकी विचारधारा में पढ़ेंगे कि बुद्ध ईश्वर को माने ही नहीं, लेकिन इनके महापरिनिर्वाण के बाद इनके अनुयायियों के द्वारा बिल्कुल इनको ईश्वर का दर्जा दे दिया गया। विडम्बना यही होती है, जब भी ग्रेट लग जाता है, कोई एक असाधारण व्यक्तित्व का धनी है, तो लोग इतना मानने लगते हैं कि उनको भगवान का दर्जा दे देते हैं। लेकिन इनकी विचारधारा को पढ़ेंगे तो लगेगा कि ठीक है, अब डिसीजन आपको करना है कि ये सही हुआ कि गलत हुआ, लेकिन जो भी है इन्होंने कभी भी मूर्ति पूजा हो गया, ठीक है, मूर्ति पूजा के साथ साथ ईश्वर हो गया, नास्तिक के रूप में इनको जाना गया। तो कुल मिला के यही है। लास्ट यहाँ पे यहाँ से भी क्वेश्चन बन जाते हैं। बुद्ध के जीवन से संबंधित बौद्ध धर्म के प्रत्येक घटना के रूप में यहाँ पे बताया गया है, जैसे कि गर्भ हाथी को दिखलाया गया, ठीक है, हाथी, जन्म उनके, ठीक है, कमल, कमल से दिखलाया गया, यौवन साढ़ से, गृह त्याग घोड़ा से, ज्ञान प्राप्ति बोधि वृक्ष से, समृद्धि शेर से, प्रथम प्रवचन चक्र के रूप में, निर्वाण पद चिन्ह के रूप में, मृत्यु स्तूप के रूप में। अब थोड़ा सा आपको रिलेट करने की कोशिश कीजिए। गर्भ हाथी, जन्म, ठीक है, कमल का फूल खिल रहा है, यौवन जब जवानी आती है, ठीक है, साढ़ गृह त्याग घोड़ा के द्वारा छोड़ा गया, वही, ठीक है, जो इनका घोड़ा था, ज्ञान प्राप्ति बोधि वृक्ष, समृद्धि पावरफुल होना, शेर, प्रथम प्रवचन, ठीक है, धर्मचक्र प्रवर्तन, निर्वाण पद चिन्ह के रूप में और मृत्यु स्तूप के रूप में। कुल मिला के देखिए चार डायमेंशन को हम लोगों ने कवर कर लिया। बाकी का जो बचा हुआ है, खासकर सबसे अच्छा इनकी जो शिक्षाएं हैं पूरा का पूरा आने वाले क्लास में हम लोग देखने का प्रयास करेंगे। तो ठीक है फ्रेंड्स, उम्मीद है आप लोगों को लेक्चर पसंद आ रहा होगा। लेक्चर पसंद आ रहा है तो सब्सक्राइब करिए, काफ़ी ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप लोगों से शेयर किया जा रहा है और शेयर करते रहिए। Thanks for watching and God bless you.